हलो दोस्तों वल्कम बैक टू अ न्यू वीडियो आज हमारे सामने गडिये इंडियाज वन अफ दे सेफेस्ट कॉम्पक्ट एस्यूवी वोक्समेगन टाइगून क्योंकि इस कार ने ग्लोबाल एंकेप में फाइव स्टार रेटिंग अचीव करी है बोथ एडल्ट और चाइ आप मोडल की जाती है 21.96 लाक आज लेकिन हम बात करेंगे इस पर्टिकुलर वेरियंट की जो है टाइगून का टॉप लाइन ओन रोड प्राइस पड़ेगी आपकी 18.19 लाक दो इंजन ऑप्शन मिलते हैं 1 लीटर का और 1.5 लीटर का यह फिलाल आपका 1 लीटर इंजन वा क्रोम का यूज अच्छे से किया गया है नीचे आप रेडिटर गिल में भी क्रोम का यूज देख पाएंगे फ्रंट की जो स्किट प्लेट है वो आपकी सिल्वर कलर में है यह रईस की अंडर बॉड़ी ग्राउंड क्लेंस की बात करी जा तो 188 mm का ग्राउंड क्लेंस यह क आपको ओफर करती है दोस्तो कुछ इस तरह से फ्रंट प्रफाइल आपको देखने को मिलेगी काफी बढ़िया और बोल्ड एंट्रेक्टिव लाइट सेटप की बात करी जाए तो आपको यहां पर देख सकते है LED लाइट का सेटप देखने को मिलता है प्रोजेक्टर में है और साथी साथ कॉर्णरिंग लाइट का फंक्शन भी ओफर किया जाता है उपर आपके DRL नीचे आपके इंडिकेटर अलग-अलग दोनों सेपरेट दिये हुए है नीचे आप देखेंगे तो फॉग लैम्स ओफर किये जाते हैं और साथ में क्रोम का यूज आपको देखने आपको ओफर किये जाते हैं यह तो हो गई इसकी फ्रंट प्रफाइल अब बात कर लेते हैं इसके साइट प्रफाइल की कार की लंबाई है 421 mm की वहीं पर आपको वील बेस मिल जाता है आपका 261 mm का जो इसके अंदर अच्छा कासा सिटिंग स्पेस बना देता है दोस्तों बॉडी लाइन पे क्रीचेज काफी अट्रेक्टिव लगते हैं यह रहे इसके वील्स वील आर्चेज आप देख सकते हैं मैट ब्लैक फिलिश में आपको ओफर किये जाते हैं धायमंड कट अलॉइज है फ्रेंट में डिस्क है कैलिपर आपका सिलवर कलर में देखने को मिल और आपको रिक्वेस सेंसर ऑफर किये जाता है जो कि बहुत बढ़ी बात है बाकि आप देख सकते हैं विंडो लाइन पे आपको क्रोम का यूज देखने को मिल जाएगा और जो पिलर्स हैं आपको ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में आपको देखने को मिलेंगी रूफ रेल सिल वाइपड मिल जाएगा डिफागर मिल जाएगा हाइमाउंट स्टाप लेंप और शार्क फिन एंटीन ऑफर किया जाता है दूस्तों तेल लाइट आप देख सकते हैं काफी बैतरीन और एक दम यूनिक लग रही है नीचे देखेंगे तो आपको तीन दिवर्स पार्किंग सेंसर ऑफर किये जाते हैं यह रही आपके रिफ्लेक्टर्स और साथ में आप क्रोम का यूज देख पाएंगे रियर इसकिट प्लेट आपकी सिल्वर कलर में है और यह रही आपकी अंडर बॉड़ी बूट स्पेस ओपन करके देख लेते लेकिन उससे पहले आप यहां दे देखेंगे तो आपको एक लैंप मिलेगा फॉष्ट इट खिड मिलेगी इमर्जेशी ट्रेंगल मिलेगा यह देख सकते हैं इतना घड़ा इतना हम आपको आफ़र किया जाता है यह रहा इमर्जेशी ट्रेंगल 60-40 इस प्लेट में आपको रियर सीट देखने को मिल जाएं और यह रहे आपका डैश बोट सेकंड रो से कुछ इस तरह का देखने को मिलेगा यह रहा ग्रैब हैंडल इसको पकड़के आप बूट स्पेस बंद कर सकते हैं रियर प्रफाइल पर्सनली मुझे बहुत पसंद आई इधर आप देखेंगे तो फ्यूल टैंक है कैपैस्ट कलर कंट्रस काफी अच्छा लग रहा यह रहा रिफ्लेक्टर्स फॉर इमर्जेंसी परपस पाउर विंडो के कंट्रोल्स आपको ओफर किये जाते हैं यह रहा आपके ओर वीम के कंट्रोल्स अलेक्ट कली अडजेस्टिबल है यह थोड़ा सा क्रोम का यूज देख और साथी साथ आप देख सकते हैं कि यह प्रॉपर लैदरेट सीट्स हैं और फ्रंट की दोनों सीट्स आना आपको वेंटिलेटेड ओफर करी जाती है कलर कॉम्बिनेशन काफी बढ़िया लग रहा है ब्लैक और वाइट का अब चलिए अंदर बैट के देखते हैं कि यह इ लेकिन मुझे पर्शनली अनलोग क्लस्टर काफी पसंद आते हैं दोस्तों यह रही आपके स्टेरिंग वेल टेल्ट और टेलिसकोपिक एडजस्मेंट के साथ आती है फ्लैट बॉटम है लेदर रैप्ड है इधर सारे आपको क्रूस कंट्रोल देखने को मिल जाएंगे और थोड़ा और चौड़ा देना चाहिए था इनफोटेन्मेंट स्कीन की बात करी जाए तो कुछ इस तरह की 10.1 इंचेस की इनफोटेन्मेंट स्कीन आपको देखने को मिलेगी एंड्रॉइड ओट्ट और एपर कार पे सपोर्ट करती है इसमें आपको वैले मोड देखने को म मिलेंगी यह रहे एसी के वैंट सजाड की पोजिशन दोनों फ्रंट की वैंटिलेट शीट के ऑप्शन इंजन आइडल स्टाट स्टॉप सिच वहां पे आप देख पाएंगे एसी के कंट्रोल इसमें आपको फुली आटोमेटिक एसी ओफर किया जाता है साथी साथ आपको इसमें एर प्यूरिफायर भी दिया गया है दूस्तो दो टाइप सी के फोट फोन वगरा चार्ज करने के लिए वायरलेस चार्जिंग आपको ओफर करी जाती है इंजन स्टाट स्टॉप स्विच बारा वोल्ट का एक सॉकेट यहां पे आपको देखने को मिल जाएगा सिक् की बात करें तो पर्फोरेटेड और वेंटिलेटेड फरंट की दोनों सीट है प्रॉपर लैदरेट है ब्लैक और वाइट कॉमिनेशन काफिक जच रहा है इस पर यह आपका गलव बॉक्स कूल गलव बॉक्स आपको यहां पर ऑफर किया जाता है और कुछ इस तरह से यह आ सॉकीनों के लिए काफी बड़ी ऑप्शन है इधर आपको ग्रैब अंडल्स देखने को मिल जाएंगे तो चलिए अब सेकेंड डो में चलते हैं और सेकेंड रो के सीटिंग का फवर्ट की बात करते हैं डोर अंडल्स क्रोम में ओफर किये जाते हैं यहां पर भी आपको ब् के देखते हैं कि सीटिंग कमफोर्ट हमें किस तरह का देखने को मिलता है ड्रैवर सीट मेरे हिसाप से एडजस्टेड है और यह आपका फ्रंट डैश्बोर्ट साथ में सन रूफ काफी बड़िया लुक दे रहा है इधर आप देखिए थाई सपोर्ट में थोड़ इसी कमी महसूस हो रही है लेकिन रॉब और नीरूम में आपको बिलकुल कमी महसूस नहीं होगी यहां पर आपको यह इसी वेंट दिए जाता है दो टैप सी के पोर्ट पीछे मूझे थोड़ा सा हम यहां पर आपको देखने को मिलेगा लेदर शी शीट आपको यहों पर याजिया स साथ में इकव果 वोलडर से तीन टीनacz एड़ेस्टिबल हडेस् तीनो पैसेंजर के लिए आपको देखने को मिलते हैं सीस्टी फॉर्टी स्प्लीट में सीट स्प्लीट हो जाती है तीनो पैसेंजर के लिए सीट बेल्ट साथ माइसोफिक्स चाइल्ड माउंट आपको देखने को मिल जाएंगे दोस्तो यह रही आपकी पार्सल ट्रे केविल लैंप आपका LED में दे रखा है चलिए एक बार इंजन का पार्टमेंट देख लेते हैं यहां से आप इंजन बे उपन कर पाएंगे तो इस पर्टिकलर व दोस्तो यह था आपका फोर्क्सवेगन टाइगून के टॉप लाइन वेरियंट का कम्प्लीट वॉकराउंड 18.19 लाक आन रोड पढ़ता है अब आप बताएगा फाइव स्टार रिटेट कार है इतने सारे फीचर्स आपको उफर किये जाते हैं बिल्कुल इस कार को जय भारत